Hello friends, welcome to my channel learn with richa। इस सेशन में मैं शॉर्ट नोट डिस्कस कर रही हूँ that are based on formic acid. Formic acid पे जो बेस्ड है तो बेसिकली इसका फॉर्मूला क्या होता है, H C H O. H C H O is formula of formic acid. So formic acid क्या है, हम इसको मिथेनॉइक एसिड बोल सकते हैं और ये क्या है, simplest carboxylic acid. Carboxylic acid के अंदर formic acid हमारा आता है, एसिटिक एसिड आता है और और भी टाइप्स के एसिड इसमें आते हैं। तो इसको सिस्टमेटिकली हम क्या नाम दे सकते हैं, मिथेनॉइक एसिड हम इसे बोलेंगे। तो ये क्या है, सिंपलेस्ट हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है। तो इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है हमारा, H two C O two होता है, H two C O two, C H two O two और एच सी एच ओ। ये हमारे बेसिकली थ्री फॉर्मूलेज हैं जो क्या है formic acid के फॉर्मूले हैं। तो क्या है, एक इंपॉर्टेंट इंटरमीडिएट है ये केमिकल सिंथेसिस में, जो क्या है नेचुरली अकर होता है, नेचुरली जो है ये आता है। तो इसमें क्या है, कुछ एंड्स होते हैं, एंड्स में हमारा क्या पाया जाता है, formic acid पाया जाता है। उसके बाद जो हमारे ईस्टर सॉल्ट्स हैं, एनायंस हैं, वो formic acid से डिराइव होकर तो इसको हम क्या बोलते हैं, फॉर्मेट्स बोलते हैं। तो ये वाला हमारा क्या हो गया, हमारा formic acid. उसके बाद जो इसका क्या है मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है, एच सी एच ओ और H two C O two और सी एच टू ओ टू। ये इसका क्या है, मॉलिक्यूलर फार्मूला होते हैं formic acid के। उसके बाद इसके सिनोनिम्स क्या है, मीन्स इसके और हम क्या क्या नेम्स हैं इसके, हम किस नेम से इसको जान सकते हैं। और formic acid basically एंड्स में पाया जाता है, सॉल्ट्स में पाया जाता है, इन सब में ये हमको मिलता है। सिनोनिम्स इसके क्या है, formic acid है, मिथेनॉइक एसिड है, सिक्सटी फोर एटीन सिक्स ये है, फॉर्माइलिन एसिड है, एमिनिन एसिड है, बायोलोरिन, फॉर्मिस्टोरन, फर्मीरा हाइड्रोजन कार्बोक्सिलिक एसिड, मायरम हिकाइल, formic acid natural spirit of formic acid, एसिडिफॉर्मिन, कोलोडिडेक्स, कोलो रिकार्ट, एड एफ, एमिसेंस, C L acid, R C R A, waste number U one two three माइक्रोन ऑच। तो ये वाले क्या है, इसके क्या है सिनोनिम्स हमारे किसके हैं, formic acid के। उसके बाद इसके I U P S C I D क्या है, I U P S C I D है इसकी formic acid. फिर इसका मोलर मास है forty six point zero three gram पर मोल। ये क्या है, इसका मोलर मास है। आफ्टर डैट इसकी डेंसिटी कितनी होती है, one point two two zero gram पर मोल। ये इसकी क्या होती है, डेंसिटी। फिर क्या है boiling point. Boiling point formic acid का क्या होता है, हंड्रेड पॉइंट एट डिग्री सेल्सियस तो two one three point four degree Fahrenheit और three seventy three point nine kelvin. ये इसका क्या हो जाता है, बॉइलिंग पॉइंट हो जाता है। उसके बाद वाटर में इसकी सॉल्युबिलिटी कितना होता है, ये मिसेबल होता है, मीन्स आसानी से मिक्स हो जाता है वाटर में।
उसके बाद क्या है, इसकी एसिडिटी पी के एसिडिटी 3.745 होती है। उसके बाद रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ईटा डी क्या होता है, 1.3714, that is 20 degree Celsius. ये इसका क्या होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। आफ्टर दैट इसकी विस्कोसिटी कितनी होती है, 1.57 C P at 268 degree Celsius. ये वाली इसकी क्या होती है, विस्कोसिटी होती है। उसके बाद क्या है, इसका स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर कैसा होता है, मॉलिक्यूलर शेप जो इसका होता है प्लेनर होता है। मॉलिक्यूलर शेप इसका क्या होता है, प्लेनर होता है। आफ्टर दैट क्या है, डायपोल मोमेंट। डायपोल मोमेंट इसका होता है 1.410 गैस के फॉर्म में इसका है। उसके बाद क्या है, रिलेटेड कंपाउंड्स क्या हैं, रिलेटेड कार्बोक्सिलिक एसिड के कंपाउंड क्या होते हैं हमारे, एसिडिक एसिड और प्रोपेनोइक एसिड, ये दोनों इसके क्या है, रिलेटेड कंपाउंड्स हैं। उसके बाद रिलेटेड कंपाउंड्स और क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड और मीथेनॉल, ये वाले भी इसके कंपाउंड्स है। फिर केमिकल रिएक्शंस में क्या है, formic acid को हम क्या है, 10 times stronger as compare to acetic acid. Formic acid को अगर लिया जाए और कंपेयर करा जाए एसिटिक एसिड से, तो वो क्या है हमारा 10 टाइम्स ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है as compare to acetic acid. फिर क्या है, ये वाला हमारा कहाँ यूज़ करा जाता है, वॉलेटाइल पीएच मॉडिफायर में इसको हम यूज़ करते हैं, H P C L gas में और कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस में। तो formic acid क्या है, एक ऐसा सोर्स है फॉर्माइल ग्रुप का, जिससे कि क्या है, हम एक एग्जांपल के थ्रू इसको समझ सकते हैं कि फॉर्मुलेशन में मिथाइल एनिलिन का जो फॉर्मुलेशन होता है तो उसको हम क्या कर लेते हैं, एन मिथाइल फॉर्म एनालिडम में करता है तो वो टोल्यून में होता है। आर एन एच टू, तो यहाँ पर है हमारा एच ओ ओ एच और एच टू ओ, तो R N C H three C H three ये वाला हमारा फॉर्म होगा। फिर क्या है, formic acid को आसानी से डिकम्पोज हो जाता है किसके साथ, कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, और क्या फॉर्म करता है, कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म करता है। तो C H two O two that is formic acid. फिर इसकी रिएक्शन हमने करवाई है सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तो वो क्या फॉर्म करेगा, H two S O four sulphuric acid, water and carbon monoxide, ये हमारा इसमें फॉर्म होगा। सो फ्रेंड्स, मैंने आज के इस लेक्चर में formic acid के ऊपर शॉर्ट नोट डिस्कस करा है। आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए। मेरे चैनल को आगे बढ़ाने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को, और जो भी लेटेस्ट अपडेट मैं डालती रहूँगी आप लोगों को मिलते रहेंगे। सो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you.